अरे बच्चों, आज हम बात कर रहे हैं magnetic field on a axial and equatorial axis of a bar magnet. बिल्कुल सही है, जैसा आप लोग सोच रहे हो कि हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर भी कुछ ऐसा ही करा था कि हम लोगों ने एक डाइपोल के, एक डाइपोल के axial एंड Equitorial axis के ऊपर हम लोगों ने इलेक्ट्रिकल फील्ड निकाला था। इसी तरह हम लोग एक बार मैग्नेट के axial और Equitorial axis के ऊपर Magnetic Field निकालने वाले हैं। ठीक है, तो शुरुआत कर रहे हैं हम लोग axial axis के ऊपर। ठीक है ना, Magnetic Field on the axial axis of a bar magnet. ठीक है प्यारे बच्चों, इसके लिए सबसे पहले हम लोग कंसिडर कर ले एक बार मैग्नेट को। ठीक है, या हम कहें एक डाइपोल को। ठीक है ना, ये इसका नॉर्थ पोल हो गया, सॉरी साउथ पोल हो गया, ये इसका हमारे पास नॉर्थ पोल हो गया, और इसकी axial axis के ऊपर हम एक पॉइंट कंसिडर कर लेते हैं। ये पॉइंट हो गया हमारा पी, ये पॉइंट हमारा ए, ये पॉइंट हमारा बी। ये जो डिस्टेंस है डाइपोल से डाइपोल के बीच का, सॉरी डाइपोल मोमेंट के अंदर हमने जो डिस्टेंस लिया था बिटवीन the two poles वो कितना लिया था, टू एल, और ये मैग्नेटिक लेंथ है। ठीक है प्यारे बच्चों, और इसका सेंटर मान लेते हैं ये है, और इस सेंटर से डिस्टेंस कितना हो गया पॉइंट पी का, मान लेते हैं आर हो गया। तो ये जो डिस्टेंस हम लोगों को मिलेगा वो आर माइनस एल मिलेगा, और प्यारे बच्चों ये जो डिस्टेंस हम लोगों को मिलेगा वो आर प्लस एल मिलेगा। हाँ कि ना, क्योंकि ये एल हो गया, ये भी एल है। ठीक है ना, फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया आप लोगों को, क्योंकि हम लोगों ने इस लेंथ को टू एल लिया था। क्लियर है? तो हम लोग बात करते हैं, कंसिडर करके चलते हैं। कंसीडर ए डाइपोल, ठीक, कंसिडर ए डाइपोल, ठीक है ना, having pole strength Q M and distance between the dipole is 2L। Clear है बच्चों? यानी कि डायपोल के बीच का डिस्टेंस हम लोगों ने 2L consider करके चल रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब बात करते हैं कि इस साउथ पोल की वजह से पॉइंट पी के ऊपर और इस नॉर्थ की वजह से पॉइंट पी के ऊपर हम लोग क्या निकालना चाहते हैं, Magnetic Field निकालना चाहते हैं, ठीक है। फंडा क्लियर है। और इन सब का क्या कर लेंगे हम लोग, वेक्टर सम कर लेंगे, और वेक्टर सम करने के बाद हमारे पास नेट फील्ड हमें मिल जाएगा, ठीक है बच्चों। तो शुरुआत करते हैं कि Magnetic Field at point P due to the north pole, ये हमारा नॉर्थ पोल है, इस पोल की वजह से हम लोग क्या निकालना चाहते हैं, पॉइंट पी के ऊपर Magnetic Field निकालना चाहते हैं, ठीक है। तो Magnetic Field मान लेते हैं पहली बार निकाल रहे हैं तो उसको हम लिख सकते हैं बी वन। क्या लिख सकते हैं हम लोग, बी वन, और वो कितना आएगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में पोल स्ट्रेंथ, और इनके बीच का डिस्टेंस कितना है आर माइनस एल, उस पूरे का होल स्क्वायर, ठीक है। अब आप दिमाग में क्वेश्चन लगा रहे होंगे सर कि ये बी वन सीधा कैसे लिख दिया, जैसे कि इलेक्ट्रिकल फील्ड के अंदर हम लोगों ने लिखा था फोर्स अपॉन में चार्ज, यानी कि टेस्ट चार्ज रखा था, ऐसे ही यहाँ पर हम लोग लिख रहे हैं मैग्नेटिक फोर्स अपॉन में test pole Q M naught, ये हमें क्या देगा, Magnetic Field देगा, ठीक है ना। म्यू नॉट अपॉन में four pi Q M Q M naught upon में आर स्क्वायर था, तो ये क्यू एम नॉट से क्यू एम नॉट कट जाएगा, ठीक है। तो हमें मिल जाएगा म्यू नॉट अपॉन में four pi Q M upon में आर स्क्वायर, ठीक है प्यारे बच्चों, ठीक है। तो वही चीज़ हम लोगों ने यहाँ फिर से रिपीट कर दी कि Magnetic Field हम लोगों को मिल रहा है वो म्यू नॉट अपॉन में four pi Q M upon में आर माइनस एल, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है ये आर माइनस एल है, ठीक है ना, और उस पूरे का होल स्क्वायर। अगर यहाँ डायरेक्शन का सेंस देना चाहते हैं तो हम लिख देंगे अलोंग the BP, यानी कि बी से लाइन निकल रही है, मैग्नेटिक लाइन ऑफ फोर्स निकल रही है और कहाँ जा रही है, पी की तरफ जा रही है, यानी कि ये बी वन हम लोगों को इधर मिल रहा है। फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया? सेम यहाँ पर हम लोग निकाल सकते हैं Magnetic field at point P due to the south pole. South pole की वजह से हम लोगों ने क्या निकालना है, Magnetic Field निकालना है। सेम मान लेते हैं ये बी टू होगा और वो कितना जाएगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई क्यू एम। और साउथ पोल और पॉइंट पी के बीच का डिस्टेंस कितना प्यारे बच्चों, ये है आर प्लस एल, है कि नहीं, आर प्लस एल और उस पूरे का होल स्क्वायर। यहाँ पे अगर डायरेक्शन लिखेंगे तो अलोंग पी से ए, यानी कि magnetic lines of force south की तरफ आती है, अलोंग पी ए। ठीक है, फंडा क्लियर हुआ, समझ भी आया। अब नेट फील्ड हम लोग निकालना चाहते हैं, net magnetic field at point P. ठीक है, मान लेते हैं हमारे पास बी नेट आएगा, वो आएगा B one minus B two, क्योंकि बड़े में से मैं छोटा सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये बड़ा कैसे बन गया, क्योंकि ये आर माइनस एल था, ये आर प्लस एल था, ये डिस्टेंस कम है तो ये ज़्यादा होगा, ये डिस्टेंस यहाँ पर प्यारे बच्चों कम है तो ये ज़्यादा होगा, और ये ज़्यादा है तो ये कम है। ठीक है, तो यहाँ पर बी वन का वैल्यू म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में Q M R minus L इस पूरे का whole square minus mu naught upon में four pi Q M R plus L उस पूरे का होल स्क्वायर, और ये हमें मिल गया बी नेट। ठीक है, कॉमन टर्म बाहर ले लेंगे, म्यू नॉट अपॉन में four pi Q M one upon में आर माइनस एल उस पूरे का whole square minus one by R plus L उस पूरे का होल स्क्वायर। बी नेट यानी कि ये जो बी नेट मिल रहा है वो बी axial हम लोगों को मिल रहा है। क्या है प्यारे बच्चों, बी axial. मैं इसको बी axial ही लिखूंगा। देखो म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में क्यू एम, इसको पूरे को सॉल्व करेंगे तो नीचे R square minus L square इस पूरे का होल स्क्वायर, क्योंकि देखो ये एलसीएम आ जाएगा और ऊपर इसको सिंप्लीफाई करने के बाद आ जाएगा फोर आर एल। क्लियर है, इसको लिख सकते हैं B axial mu naught upon में फोर पाई इंटू में क्यू एम। अब इसको अरेंज करते हैं, इसको तोड़ लेते हैं, टू एल इंटू में टू आर अपॉन में R square minus L square उस पूरे का whole square. Q M into में टू एल, यहाँ पर मैग्नेटिक मोमेंट बनता है। क्या बनता है प्यारे बच्चों? मैग्नेटिक मोमेंट बनता है। तो यहाँ लिख सकते हैं B axial is equal to हमारे पास आ रहा है म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई एम इंटू में टू आर अपॉन में R square minus L square का होल स्क्वायर। बी axial हमारे पास आ गया म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई, इसको लिख सकते हैं टू एम इंटू में आर अपॉन में R square minus L square का होल स्क्वायर। बी axial, अब देखो अगर हम बात करें कि आर बहुत बड़ा है और एल बहुत छोटा है, यानी कि हम लिख सकते हैं for L very very less than R, उस केस में क्या होगा कि एल स्क्वायर को हम लोग क्या कर देंगे, नियरली नियरली जीरो पुट कर देंगे, ठीक है। तो उस केस में जो हमें बी axial मिलेगा ना बच्चों, वो क्या मिलेगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में टू एम इंटू में आर की पावर फोर इंटू में आर। अब एक आर से एक आर कट गया, यहाँ पे क्या बच गया, आर क्यूब। बी axial हम लोगों को मिल रहा है म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में टू एम अपॉन में आर क्यूब, ठीक है ना। फंडा क्लियर हुआ। ऐसे ही हम लोगों को मैग्नेटिक सॉरी इलेक्ट्रिकल फील्ड के अंदर भी मिला था, लेकिन वहाँ इलेक्ट्रिकल फील्ड था, यहाँ पर एप्सिलॉन not का फंडा था, यहाँ मैग्नेटिक मोमेंट ना होके क्या था, इलेक्ट्रिकल डाइपोल मोमेंट था, ठीक है ना भाई। तो हम लोगों को समझ में आया कि हमारा ये रिलेशन बिल्कुल सिमिलर है जैसा कि हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर डिस्कस करा था, ठीक है प्यारे बच्चों। बात आप लोगों को समझ में आई, ठीक है। वीडियो को पॉज करके एक बार ये सारी चीज़ें नोट डाउन कर लेना भाई। आगे बढ़ते हैं। इसी तरह हम लोग जो Magnetic Field है वो हम लोग निकाल सकते हैं। कहाँ निकाल सकते हैं भाई? बिल्कुल Equitorial axis के ऊपर निकाल सकते हैं, ठीक है ना भाई। Magnetic Field On the equatorial axis of a magnet. Magnet है उसकी Equitorial axis के ऊपर हम लोगों ने magnet sorry Magnetic Field निकालना है magnet की Equitorial axis के ऊपर। ठीक है, फिर से हम लोग एक magnet कंसीडर कर ले। हम लोग क्या करें, हम एक magnet कंसीडर कर ले। ये हमारा magnet हो गया प्यारे बच्चों। ठीक है, इधर हमारा साउथ पोल है, इधर हमारा नॉर्थ पोल है। ठीक है, ये हमारा Equitorial axis होगी, ये लेंथ हमारी एल है और ये लेंथ भी हमारी एल हो गई। और मान लेते हैं कि ये जो पॉइंट पी है, ठीक है, ये यहाँ से मान लेते हैं आर डिस्टेंस के ऊपर है। क्लियर है, बात समझ में आई? ठीक है, तो हम लोग देखेंगे कि ये जो हमें मिलेगा, ये जो लेंथ हम लोगों को मिलेगी वो मिलेगी root R square plus A square. इसी तरह ये जो लेंथ हम लोगों को मिलेगी वो मिलेगी हम लोगों को R square plus A square. Clear है? अब Magnetic Field निकालेंगे नॉर्थ पोल की वजह से और साउथ पोल की वजह से। मान लेते हैं ये पॉइंट हमारा ए है और ये पॉइंट हमारे पास बी है और ये इसकी Equitorial axis थी और इसके साथ जो एंगल बना के चल रहे थे वो थीटा, ये भी एंगल कितना बना रहा था, थीटा। ठीक है, थीटा हम लोग यहाँ कंसिडर करके चलेंगे कि एटलीस्ट हमें पता हो कि ये एंगल जो है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस के साथ कितना बन रहा है। ठीक है, हम लोग निकालते हैं अब Magnetic Field at point P due to the north pole. North pole की वजह से हम लोग क्या निकाल रहे हैं, Magnetic Field निकाल रहे हैं। से मान लेते हैं ये बी वन है। ठीक है प्यारे बच्चों, बी वन हो गया, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में पोल स्ट्रेंथ क्यू एम और डिस्टेंस कितना है आर स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर रूट और इसका भी whole power two, B one mu naught upon में फोर पाई इंटू में क्यू एम, ये आ गया आर स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर। ठीक है ना, डायरेक्शन का सेंस लेंगे तो ये पॉइंट बी था तो अलोंग कहाँ मिलेगी, बीपी।
क्लियर है? यानी कि हमें जो B1 मिला प्यारे बच्चों वो इधर मिला, ठीक है। सिमिलरली हम लोग साउथ पोल की वजह से भी पॉइंट P के ऊपर Magnetic Field निकाल सकते हैं। Similarly magnetic field, magnetic field at point P due to the south pole, ठीक है, मान के चलते हैं से B2, B2 हम लोग इसको कंसिडर करके चल रहे हैं, और वो B2 कितना होगा भाई, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई, ये तो है, पोल स्ट्रेंथ ये भी सेम है, डिस्टेंस अब कितना यहाँ पर भी सेम है, तो आर स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर। डायरेक्शन किधर जाएगी, अलोंग पी से ए। क्लियर है? यानी कि ये B2 जो हम लोगों को मिलेगा वो इधर मिलेगा। अब देखो ये B1 और B2 है ना, ना तो एक्स एक्सिस में ना वाई एक्सिस के अंदर, तो इनके कंपोनेंट हम लोग डिवाइड कर लें। यहाँ पर अगर मैं एक इमेजनरी हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ कंसिडर करता हूँ तो मैं देखता हूँ ये एंगल थीटा है, तो ये भी कितना होगा प्यारे बच्चों, थीटा होगा। तो ये कितना बन जाएगा, बी वन कॉस थीटा, और ऊपर की तरफ बन जाएगा बी वन साइन थीटा। ठीक है, अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी कितना होगा, थीटा होगा। तो बी टू का कंपोनेंट इस डायरेक्शन में कितना मिलेगा, बी टू कॉस थीटा, और ये हमें नीचे की तरफ मिलेगा, मैंने यहाँ दिखा रहा हूँ बी टू साइन थीटा। ठीक है, ये कंपोनेंट और ये कंपोनेंट बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। क्यों कैंसिल कर देंगे, क्योंकि हम कह रहे हैं कि जो बी वन का मैग्नीट्यूड है और बी टू का जो मैग्नीट्यूड है वो इक्वल है। ठीक है, बट यहाँ पर मैग्नीट्यूड इक्वल है बट डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है। ठीक है ना, तो एक ऊपर होगा एक नीचे की तरफ होगा, तो एक दूसरे को एक दूसरे को बी वन साइन थीटा और B two sine theta cancel कर देंगे। ठीक है, तो हम लोगों को जो नेट फील्ड मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, B one cos theta plus में बी टू कॉस थीटा। अब इन दोनों का मैग्नीट्यूड तो इक्वल है, हम लोग लिख सकते हैं, किसी एक को मैं पकड़ लेता हूँ, two B one cos theta, B net हम लोगों को मिल गया।
और ये बी नेट जो मिल रहा है वो Equitorial axis के ऊपर मिल रहा है। कहाँ मिल रहा है? Equitorial axis के ऊपर टू। बी वन की वैल्यू म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में क्यू एम अपॉन में R square plus A square into में कॉस थीटा। कॉस थीटा क्या होता है? बेस अपॉन में हाइपोट। तो फिगर में जाते हैं तो ये हमारा बेस है और ये हमारा हाइपोट है, ठीक है। तो बेस की लेंथ हमारे पास एल है और हाइपोट की हमारे पास आर स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर। क्लियर है? बी इक्विटोरियल ये हो जाएगा, देखो म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई, टू इधर आ गया, यानी कि क्यू एम इंटू में टू एल, इसकी पावर वन, इसकी पावर हाफ, तो आर स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर का whole power three by two. B equatorial हम लोगों को मिलेगा म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में देखो ये बन गया एम और ये आर स्क्वायर प्लस में, सॉरी ये प्यारे बच्चों हर जगह पे हम लोगों ने ए ए कंसिडर कर लिया, एक्चुअल में ये एल था, ठीक है ना, ये एल है, यानी कि हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक वाला ही ध्यान रखा, ठीक है। इसको थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, एल, वैसा डेरिवेशन में कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो ये हो गया B equatorial mu naught upon में फोर पाई इंटू में एम आर स्क्वायर प्लस में एल स्क्वायर का whole power three by two, ठीक है ना। यहाँ पर बोल दे कि if L very very small compare to R, तो जो एल स्क्वायर है वो नियरली हम लोग क्या कर देंगे, जीरो के इक्वल पुट कर देंगे। उस केस में हम लोग जो बी इक्विटोरियल है उसके लिए हम कहेंगे म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में एम अपॉन में आर क्यूब। क्लियर है बच्चों, फंडा क्लियर हुआ? आप लोगों से पूछ ले कि बी axial अपॉन में बी इक्विटोरियल का रेशियो अगर हम लोगों से पूछ लिया जाए तो क्या होगा? तो प्यारे बच्चों हम लोग बता सकते हैं म्यू नॉट अपॉन में four pi two M upon में आर क्यूब, ये तो बी axial आ गया। Mu equatorial mu naught upon में फोर पाई इंटू में एम अपॉन में आर क्यूब। कॉमन टर्म को बाहर का रास्ता दिखा देंगे, एम अपॉन में आर क्यूब से एम अपॉन में आर क्यूब कैंसिल, तो यहाँ पर हम कह रहे हैं बी axial अपॉन में बी equatorial is equal to आता है वो टू बाय वन। ठीक है, तो ऐसा क्वेश्चन अगर आप लोगों के पास आता है तो आप लोग कीजिएगा। सीबीएसई के अंदर जनरली डेरिवेशन और इससे जुड़े क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। ठीक है, फंडा क्लियर हुआ, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, इससे जुड़े कुछ न्यूमेरिकल करते हैं ताकि हमारा कॉन्सेप्ट थोड़ा सा और अच्छा हो जाए। ठीक है ना, अच्छा ना थोड़ा नहीं बहुत अच्छा हो जाए। प्यारे बच्चों, स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को स्टेटमेंट नजर आ रही है। क्या कह रहे हैं कि हमारे पास दो स्मॉल मैग्नेट हैं, ठीक है ना, दोनों के दोनों हमने हॉरिजॉन्टल रखे हुए हैं, ठीक है ना, perpendicular to the magnetic meridian. ठीक है ना, ये मैग्नेटिक मेरिडियन वाला जो फंडा है आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को थोड़ा सा क्लियर होगा। ठीक है, बस फिगर में आप लोग देखो कि दो नॉर्थ पोल एक दूसरे के आमने सामने रखे हुए हैं। ठीक है, कह रहे किसी पॉइंट पी से there north pole, दोनों के नॉर्थ पोल क्या कह रहे हैं, तीस सेंटीमीटर ईस्ट और ट्वेंटी सेंटीमीटर वेस्ट रखे हुए एक कंपास निडल से, यानी कि यहाँ पर क्या रखी है, एक कंपास निडल है प्यारे बच्चों। ठीक है, कह रहे हैं कि अगर हम बात करें कि कंपास निडल यहाँ पर स्टेशनरी रहती है, वो कहीं पे भी डिफ्लेक्शन नहीं दे रही, जैसी थी वैसी रहती है, ठीक है ना, इस पॉइंट के ऊपर। तो कह रहे हैं कि इसके पॉइंट के ऊपर अगर Magnetic Field कांस्टेंट है या कहें हम नेट जीरो है, इक्वल हो गया, तो इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट मान लेते हैं एम वन आएगा, इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट आएगा वो एम टू आएगा। तो उनको हम लोगों ने कंपेयर करना है। कंपेयर करने का मतलब हम लोगों ने एम वन अपॉन में एम टू का रेशियो निकालना है। क्लियर है? ठीक है, तो ये हमारे लिए मैग्नेट वन हो गया, ये मैग्नेट हमारे लिए टू हो गया। ठीक है, तो Magnetic Field, Magnetic Field, ये पॉइंट मान लेते हैं पी है, at point P due to the magnet first. देखो axial पॉइंट के ऊपर लाई कर रहा है तो बी वन कितना हो जाएगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में टू एम वन और ट्वेंटी का सेंटीमीटर है, ten to power minus two उस पूरे का होल क्यूब। क्लियर फंडा हुआ? इसी तरह हम लोग निकाल लेंगे Magnetic Field Magnetic field at point P due to the magnet two, magnet two की वजह से हम लोग निकाल रहे हैं, तो मान लेते हैं बी टू आएगा और वह आ जाएगा म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में टू एम टू अपॉन में, देखो ये डिस्टेंस कितना है थर्टी, तो thirty into ten to power minus two उस पूरे का होल क्यूब। ठीक है भाई, दोनों फील्ड क्या होंगे, इक्वल एंड अपोजिट हो गए, क्योंकि यहाँ पे कह रहा है कि हमारी जो कंपास निडल है अनडिफ्लेक्टेड रहती है। अनडिफ्लेक्टेड होने का मतलब कि बी वन का मैग्नीट्यूड और बी टू का मैग्नीट्यूड इक्वल है। यहाँ पर रखते हैं म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में टू एम वन अपॉन में twenty into ten to power minus two उस पूरे का whole cube equals to mu naught upon में फोर पाई, बी टू की वैल्यू पुट कर रहे हैं टू एम टू अपॉन में thirty into ten to power minus two उस पूरे का होल क्यूब। कॉमन टर्म को हम लोग बाहर का रास्ता दिखा रहे हैं भाई, ठीक है। यहाँ पर सीधा लिख रहा हूँ एम वन अपॉन में एम टू। अब देखो एम वन तो ये था, एम टू इधर नीचे आ गया तो ये ऊपर चला जाएगा, twenty into ten to power minus two का होल क्यूब, ठीक है। यहाँ आ गया thirty into ten to power minus three का, सॉरी टू का होल क्यूब। जहाँ यहाँ सोल्व करेंगे एम वन अपॉन में M two, M one upon में एम टू जब सॉल्व करेंगे ये एट बाय ट्वेंटी सेवन हम लोगों को मिल जाएगा। ठीक है भाई, फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया आप लोगों को, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या कहता है कि हमारे पास दो शॉर्ट मैग्नेट है P और Q, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि एक मैग्नेट हमारा P है और दूसरा मैग्नेट हमारा Q है, ठीक है। दोनों को एक दूसरे के ऊपर रखा है, ठीक है, और इस तरह से रखा है कि दोनों की मैग्नेटिक एक्सिस परपेंडिकुलर है, एक दूसरे के साथ 90 डिग्री का एंगल बना के रखी हुई है, ठीक है। हमने क्या करा कि किसी पॉइंट के ऊपर, किसी पॉइंट हमने आर्बिट्रेरी चूज करा, ठीक है ना। इस पॉइंट के ऊपर देखा कि जो Magnetic Field है, जो नेट Magnetic Field है, कह रहे हैं मैग्नेटिक एक्सिस, ये resultant field at a point on the prolong magnetic axis P is inclined at 30 degree, यानी कि नेट Magnetic Field इस हॉरिजॉन्टल के साथ कितना एंगल बना के निकल रही है, 30 डिग्री का एंगल बना के निकल रही है।
तो कह रहा है कि इन दोनों के मैग्नेटिक मोमेंट का रेशियो क्या होगा, इन दोनों के मैग्नेटिक मोमेंट का रेशियो क्या होगा। फिर से स्टेटमेंट को सुन लो भाई। कह रहे हैं कि हमारे पास दो मैग्नेट है, दोनों मैग्नेट एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखे हैं, दोनों की मैग्नेटिक एक्सिस, ये पहले वाले की मैग्नेटिक एक्सिस थी, ये दूसरे वाले की मैग्नेटिक एक्सिस थी, दोनों की दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। अब कहता है कि जो रिजल्टेंट फील्ड आता है इन दोनों की वजह से, वो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल कितना बना के निकलता है, 30 डिग्री का बना के निकलता है। क्लियर है भाई? हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल कितना बना के निकलता है, 30 डिग्री का बना के निकलता है। तो हम लोगों ने यहाँ पर इन मैग्नेटिक मोमेंट, इन दोनों के मैग्नेट का मैग्नेटिक मोमेंट का रेशियो बताना है। ठीक है, देखो सॉल्यूशन के ऊपर आते हैं, आप ध्यान से देखना भाई। देखो ये जो पॉइंट पी है, ये पहले वाले, ये मैग्नेट पी की axial axis के ऊपर आता है, आता है कि नहीं आता? क्लियर है? और मान लेते हैं ये डिस्टेंस कितना हो गया, आर हो गया, हाँ कि ना? तो इस मैग्नेट पी की वजह से पॉइंट पी, ये पॉइंट मान लेते हैं, ये पी था तो पॉइंट ए मान लेते हैं, पॉइंट ए के ऊपर हम लोगों ने निकालना है Magnetic Field. तो बी पी कितना हो जाएगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में टू एम पी अपॉन में डिस्टेंस कितना हो गया, आर क्यूब, से इक्वेशन फर्स्ट। ठीक है ना। सिमिलरली हम लोगों ने निकालना है magnetic field at point P due to the magnet Q. अब देखो, अब ये नहीं कह सकते कि भाई ये इसकी वजह से भी यहाँ पर फील्ड axial वाला होगा, नहीं। देखो नॉर्थ पोल है, नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स से घूम कैसे जाती है, जाती है ना, तो ऊपर की तरफ आएगा, यानी कि बीपी तो हमें इधर मिल गया, लेकिन जो बी क्यू है वो हमें ऊपर की तरफ मिलेगा, क्योंकि मैग्नेटिक लाइंस ऑफ फोर्स से घूम कर जाती है, आगे ना। तो ये हमारा जो पॉइंट है ये दूसरे मैग्नेट के axial लाइन के ऊपर लाई कर रहा है, और ये सेंटर से इसका डिस्टेंस कितना हो गया, आर हो गया। देखो ये मैग्नेट क्यू था और ये इसके axial लाइन के ऊपर लाई कर रहा है, तो हम लोग लिख रहे हैं बी क्यू, वो कितना होगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में एम क्यू अपॉन में आर क्यूब, से इक्वेशन सेकंड। फिगर से जाए तो हम देख रहे हैं बी क्यू और बी पी का जो रिजल्टेंट है वो हॉरिजॉन्टल के साथ एंगल कितना बना रहा है, 30 डिग्री बना रहा है। तो हम लोग लिख सकते हैं बी क्यू यानी कि हाइट अपॉन में base B P is equal to tangent thirty degree. हाँ कि ना? फंडा क्लियर हुआ? अब बी क्यू की वैल्यू कितनी है बच्चों? म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में एम क्यू अपॉन में आर क्यूब. बी पी की वैल्यू म्यू नॉट अपॉन में four pi two M P upon में आर क्यूब, और टेंजेंट थर्टी होता है भाई root three, sorry one by root three, ठीक है ना। कॉमन टर्म को बाहर का रास्ता दिखा देंगे, कट गया, आर क्यूब से आर क्यूब कट गया। यहाँ पर अब क्या आएगा देखो, एम क्यू अपॉन में two M P is equal to one by root three, M Q upon में M P is equal to two by root three. उल्टा कर देते हैं भाई, M P by M Q हमारे पास आ जाएगा रूट थ्री बाय टू। तो ये हमारा बन गया बच्चों आंसर। क्लियर है? फंडा क्लियर हुआ? बेटे जो भी क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं ये या तो सीबीएसई के अंदर कभी ना कभी आए हुए हैं या इसके जैसे एग्जैक्ट क्वेश्चन आए हुए हैं, बस न्यूमेरिकल वैल्यू यहाँ चेंज होगी और क्वेश्चन एग्जैक्ट वहाँ पर आए हुए हैं, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान में भी रखना। फंडा क्लियर हुआ यहाँ पर, समझ में आया? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कह रहे हैं कि हमारे पास दो आइडेंटिकल मैग्नेट है, आइडेंटिकल डाइपोल है, ठीक है ना, और हर एक का डाइपोल मोमेंट कितना दे रखा है, वन एम्पियर मीटर स्क्वायर दे रखे हैं, यानी कि M one equals to M two equals to M और one point zero ampere metre square उसने बता दिया, ठीक है। कह रहे हैं कि दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ दो मीटर के डिस्टेंस के ऊपर है, with their axis perpendicular to each other, यानी कि दोनों की एक्सिस एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। इसकी एक्सिस इधर है तो इसकी एक्सिस इधर है, भाई इसकी एक्सिस तो ये हो गई और इसकी एक्सिस प्यारे बच्चों ये होगी, तो दोनों के बीच में एंगल कितना हो गया 90 डिग्री, ठीक है। फिर what is the resultant magnetic field at a point midway between the dipole, यानी कि बीचों बीच हम लोगों ने एक पॉइंट कंसिडर करा है, ठीक है ना। तो ये भी एक मीटर से पहले वाले मैग्नेट से एक मीटर की दूरी पर है और दूसरे वाले मैग्नेट से भी एक मीटर की दूरी के ऊपर है। क्लियर है, बात समझ में आई? रिजल्टेंट Magnetic Field पूछा है ना कि मैग्नेटिक मोमेंट पूछा है, ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब पहले वाले मैग्नेट की बात करें, ठीक है ना, तो ये पॉइंट पी पहले वाले मैग्नेट की axial लाइन के ऊपर लाई करता है और मान लेते हैं कि ये net magnetic field B one आएगा, ठीक है, दूसरे वाले मैग्नेट के ये Equitorial axis के ऊपर लाई करता है और हम देखेंगे जो नेट Magnetic Field आएगा दूसरे वाले मैग्नेट की वजह से वो ऊपर की तरफ आएगा। तो बी वन बी टू हम लोग निकाल सकते हैं। बी वन कितना आएगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में टू एम वन अपॉन में R cube. B one mu naught upon में फोर पाई टू, एम की वैल्यू बच्चों वन है, वन पॉइंट जीरो, आर भी कितना हो गया यहाँ पर वन ही हो गया, तो ये बड़ा आसान हो गया। क्लियर है। तो बी वन की वैल्यू यहाँ निकालेंगे तो भाई टू इंटू, देखो ये पूरी value ten to power minus seven, ten to power minus seven tesla. Clear है। इसी तरह हम लोग बी टू निकाल सकते हैं। अब मेरे को पता है कि भाई देखो जो बी टू आएगा वो आएगा म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई टू, एम की value one point zero, distance one cube, यानी कि आ गया बेटा axial लाइन, ये Equitorial लाइन है, कौन सा है ये Equitorial लाइन है, तो टू नहीं आएगा, तो इसको सीधा लिख देंगे one into ten to power minus seven tesla. ठीक है, बी नेट हमसे पूछ रहा है। ठीक है, बी नेट अगर बात करेंगे तो ये बीचों बीच हम लोगों को मिलेगा, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो हम लोग लिख देंगे बी वन का स्क्वायर प्लस में बी टू का स्क्वायर। ठीक है, ये दो और एक, तो दो का स्क्वायर जमा एक का स्क्वायर क्यों ना हम दस की पावर माइनस सात, ये आना ही है, यानी कि root five into ten to power minus seven tesla. ठीक है, एंगल पूछ ले तो हम लोग निकाल सकते हैं टेंजेंट थीटा, हाइट अपॉन में बेस, यानी कि B two by B one, tangent theta, B two की वैल्यू कितनी है, ये एक और ये दो, यानी कि वन बाय टू हो गया। क्लियर है, फंडा समझ में आया। तो यहाँ से हम लोग टेंजेंट थीटा भी निकाल लिया, टेंजेंट थीटा आ गया हमारे पास वन बाय टू, या थीटा यहाँ पे आ गया tangent inverse one by two. और आप लोगों ने देखा होगा कि इसकी वैल्यू 26.7 डिग्री आती है। ठीक है, फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, कह रहे हैं कि हमारे पास नेक्स्ट स्टेटमेंट कहता है कि find the magnitude and direction, find the magnitude and direction of the magnetic field produced by the by these magnet, यानी कि दो मैग्नेट हम लोगों को दे रखे हैं और पॉइंट पी के ऊपर हम लोगों ने नेट Magnetic Field निकालना है। ठीक है, ये पॉइंट पी दोनों की Equitorial लाइन के ऊपर लाई कर रहा है। ठीक है, और कह रहे हैं कि ये मान लेते हैं मैग्नेट फर्स्ट है, ये मैग्नेट हमारा सेकंड है।
ठीक है, ये magnet हमारा फर्स्ट हो गया, ये magnet हमारा प्यारे बच्चों सेकंड हो गया। कह रहा है कि magnet फर्स्ट से ही तो ये 40 सेंटीमीटर की दूरी पे है और magnet सेकंड से ये 30 सेंटीमीटर की दूरी के ऊपर है। ठीक है, तो दोनों के पॉइंट पी जो है वो इक्विटोरियल लाइन के ऊपर लाई कर रहा है। ठीक है, तो मैं सीधा यहाँ लिख रहा हूँ कि जो B1 मिलेगा वो क्या आएगा, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई अपॉन इंटू में एम इंटू में आर क्यूब। ठीक है, और M1 उसने बच्चों दिया है 32 एम्पियर मीटर स्क्वायर और M2 दिया है 27 एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो यहाँ लिख देता हूँ M2 की वैल्यू 32 एम्पियर मीटर स्क्वायर और ये हो गया 27 एम्पियर मीटर स्क्वायर। तो B1 हमारे पास आ गया म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई, इसकी वैल्यू कितनी हो गई 32 अपॉन में ये डिस्टेंस कितना हो गया 40, यानी कि 40 गुना 10 की पावर माइनस दो उस पूरे का होल क्यूब से इक्वेशन फर्स्ट। चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं प्यारे बच्चों एक बारी। 10 की पावर माइनस का सात इंटू में 32 और ये हो गया 1600 गुना में 10 की पावर माइनस का चार। ठीक है, ये 10 की पावर माइनस का तीन हो गया और मान लेते हैं ये 200 और ये सॉरी 100 और ये दो पे चला गया। ठीक है, तो ये इसको सॉल्व करेंगे तो बी वन आ गया two into ten to power minus का फाइव टेस्ला। ठीक है भाई, इसी तरह हम लोग क्या निकाल लेंगे, बी टू निकाल लेंगे। बी टू निकालेंगे प्यारे बच्चों, हम मान लेते हैं वो आएगा म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई इंटू में एम टू अपॉन में are to का होल क्यूब। अब ये value ten to power minus seven, ये ट्वेंटी सेवन और ये है बच्चों थर्टी का स्क्वायर है, तो थर्टी का square nine hundred into ten to power minus का फोर। तो कट करने पर ये आ गया टेन टू पावर माइनस का फोर। ठीक है भाई, और ये तीन और ये सौ पे चला गया, यानी कि ये बन गया बच्चों बी टू हमारे पास three into ten to power minus का फाइव टेस्ला। क्लियर है, फंडा समझ में आया आप लोगों को? देखो अब क्या होगा, नेट निकाल लेंगे बच्चों तो नेट Magnetic Field आ जाएगा हमारे पास, ठीक है, बी वन का स्क्वायर प्लस में बी टू का होल स्क्वायर, ठीक है। बी वन की वैल्यू बच्चों कितनी है, देखो ten to power minus five तो सेम है, तो सीधा सीधा लिख देंगे टू का स्क्वायर प्लस में थ्री का स्क्वायर। तो यहाँ पर सोल्व करने पर आ जाएगा बी नेट नौ और दो चार तेरह, ठीक है, रूट थर्टीन इंटू में टेन टू पावर माइनस का फाइव, ठीक है। तो मैं थोड़ा यहाँ लिख रहा हूँ कि बी नेट हम लोगों को मिल रहा है बच्चों root thirteen into ten to power minus का फाइव टेस्ला। अगर यहाँ पे टेंजेंट थीटा आप लोगों से पूछता है तो हम लोग फिर बता सकते हैं हाइट अपॉन में बेस। अच्छा, अब यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन आता है कि सर हाइट अपॉन में बेस कैसे लें। देखो भाई, ये बी टू था तो बी टू तो हम लोगों को इस तरफ मिलेगा और बी वन हम लोगों को इस तरफ मिलेगा, और मान लेते हैं कि ये हमारे पास बी आया, क्लियर है। और मैं ये वाला एंगल थीटा मान लेता हूँ तो हाइट अपॉन में बेस हो जाएगा B one divided by B two, clear है। टेंजेंट थीटा बी टू की वैल्यू, सॉरी बी वन की वैल्यू कितनी है, टू है into ten to power minus five, और इसकी वैल्यू कितनी है बच्चों, three into ten to power minus five, यानी कि टू बाय थ्री हम लोगों को मिल जाएगा। ठीक है प्यारे बच्चों, फंडा क्लियर हुआ, समझ में आया आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ से थीटा आ जाएगा tangent inverse two by three, ठीक है, कर सकते हैं, एक बार आप लोग कीजिएगा, कोई क्वेरी कोई डाउट रहता है तो आप लोग मुझसे पूछिएगा, ठीक है ना भाई। ठीक है बच्चों, thank you.